जैसे कि दोस्तों वैगनार का सेवन सीटर वेरियंट जून में हो सकता है अब लॉंस तो चलिए जानते कीमत और फीचर्स के बारे में तो जैसे कि दोस्तों देश की सबसे बड़ी कार निर्माथ कमपनी मारूती सुजुकी ने अपनी नई फैमली कार लॉंच करने की या पूरी तियारी कर लिया है लॉगडाउन खतम होने में दोस्तों कुछी दिन बाकी है ऐसे में वैगनार के नए सेवन सीटर एमपीवी वेरियंट को भारतिय बजार में लॉंच करने का पूरा फैसला मारूती ने कर लिया है और बताना चाहूँ कि नई सेवन सीटर एमपीवी को जून 2020 यानि अगले मईने ही लॉंच किया जा सकता है नई वैगनार सेवन सीटर जो की साथ लोगों की बैठने की जगा के साथ आएगी कमपनी इसे अपने एक्स्टेंडर वील वर्जन के साथ इस्तमाल करके लॉंच करेगी दोस्तों इंजन की बात करें तो नई मारूती की वैगनार सेवन सीटर के अंदर अब आपको 1.2 लिटर की शमता वाला फोर्स लेंडर वाला इंजन लगाया गया है जो की आपको दोस्तों जबरदस 82 BSP की पावर और 113 एनम का पीक अप टॉक जनरेट कर पाने में शमता रखता है इसके कुछ फीचर्स भी खास होने वाले हैं जैसे की 5 स्पीड मैनवली के साथ साथ ये आटोमेटिक गेर बॉक्स के साथ बजार में उतारी जाएगी इस कार को दोस्तों बताने शाओं की हाईब्रीड और भविश्य में EV पावर 10 के साथ भी लॉंच किया जा सकता है और साथी साथ दोस्तों खबर ये भी लिकल के आ रही है कि कंपनी अपनी नई वैगनार 7 सीटर का नाम भी चेंज करके दूसरा रख सकती है दाकि ग्राकों के बीच किसी प्रकार का ब्रह्म ना हो 7 सीटर वाली वैगनार के बेश्ट में MPV की टककर, डेटसन गो प्लस के फैसली वेरियंट और रेनो की आने वाली नई टाइबर NXT से होने वाली है अगर दोस्तो कीमत की बात करी जाए तो बताना चाहूँँआ कि बड़ी कार होने की वज़ा से इसकी कीमत भी थोड़ी सी बढ़ सकती है बताना चाहूँआ कि मारुती अपनी नई 7-seater वाली वैगनार की श्टार्टिंग कीमत 5 लाक रुपे से लेकर 6 लाक रुपे के बीच में रख सकती है जो की दोस्तो एक affordable price भी है और ये 7-seater कार है और बताना चाहूँआ कि इसमें सारी आपको advanced features भी देखने को मिलेगे जाएगा जो की हम सभी के लिए काफी अच्छी बात है इसमें दोस्तो ग्राको को option मिल जाएगा कि वो पैट्रोल वाली लेना चाहते है फिर CNG वी कलब अगर दोस्तो features की बात करें तो मारूती की नई 7-seater Wagner के अंदर आपको click anti-lock breaking system reverse parking sensor और साथी साथ USB और Bluetooth connectivity के साथ दो दिन audio system के साथ touch screen infotainment system जो की Android Auto और Apple CarPlay सुवीदा के साथ आने वाला है safety की बात करें तो दोस्तो इसके अंदर आपको dual airbags और EBD और ABS और नया child seat monitoring जैसा ISO fix system भी दिया जाएगा तो दोस्तो ये तो काफी अच्छी बात है कि मारूती अपनी नई Wagner को 7-seater sunscreen के साथ बारती बाजार में जून में लाँच करने वाली है काफी लंबे समय से दोस्तो इस कार की चर्चा चल रही थी मगर फाइनली इसको लाँच करने का समय तैन नहीं हुआ था मगर आप इसको जून में लाँच किया जाना है तो अपनी राय हमें comment box में जरूर बताईएगा अगर वीडियो पसंद आये तो बीना लाइक करें बिल्कुल मच जाएगा मिलेगा हम जास्तो नेक्स वीडियो में धन्यवाद